नमस्कार स्वागत है आपका बॉलिटेन में मैं हूँ आपके साथ रागनी सिंगा ठोर रुख करते हैं खबरों का स्वारूप में मुख्यमंत्री शिवराद सिंग्छ चोहान और सायोगी मंत्रीगर का पुतला दहन किया गया फिरुजगार है उन्हें के साथ पहले भी एक व्यापम घुटाला हुआ यह हूँ लूख जंता के सामने हैं किस तरीके से मद्द पर्देश मे पटवारी परिच्छा हुई और नौजार चाहत्र को चैन हुआ उनौजार चात्र में 144 शात्र ऐसे हैं जो जोरा विदान सवा के कुश्वा जी जो भारती यंदर पाटी के विदायक है उनका कॉलेज है एनराई कॉलेज वहां से सलेक्ट होते हैं 144 लड़के और उसी कॉलेज से ऐसा कैसे हो सकता है कि जो अंडर 10 में रिजल्ट आता है उनमें से साथ ल लोग उसे अनराई कॉलेज से सलेक्ट होते हैं और जिसमें कि 9 हमारे भाई ऐसे रहते हैं जिंके बरेली से कावडियों पर पत्थराफ का मामला सामने आया मामला बारादारी के जोगी नवादा का है जहां सहा नूरी मस्जिद के पास 2000 कावडियों का जथा कच्छला में ज आके में च्छावनी में तब्दील कर दिया गया कि कवर महा सुमंद से है जहां भारतिय जुन्ता पार्टी किसान मोडशा ने 36 गड़ राज सरकार द्वारा मंड़ी शुल्क 5.2 प्रतिशत की जाने का फ़रोद किया उनका कहना है कि राज सरकार ने मंड़ी शुल्क को पहल हर्दोई में खेत में आग लगने से हरकम पच गया पूरा मामला हर्दोई के बगहौली थना सहरोरिया बुज़ूर्ग मजरा घुर्मई इलाके का है जहां संधिक्द परस्थितियों में आग लगने से खेत में बनी जोपड़ी जिलकर खाक हो गए हाला कि ग्रामिरों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया पर इस पूरे मामले में पेड़ितने जमीनी विवात के चलते आग लगाने का रोप लगाया और पुलिस से मामली की जाच करने की मांगी थाना भगवली छेत्र का एक वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हुआ है जिसमें एक खेत में बनी हुई जोपड़ी में आग लगी हुई है और यह माना गया कि संदिक्ट परिशितियों में आग लगी है इसके लिए थाना धेश बगवली को इसकी जानती गई है जो भी आधार पर इसने आग लगाई उसके खिलाब की जासे अभी चुकी जांच में अगर ऐसा आता है कि किसी ने आग लगाई है इसके विरुद्ध अभियों पंजिक्ट करते हैं जल चडाने जा रहे है पैदल कावडियों को अग्यात ट्रक ने टक कर मार दी तीनों कावडियो वॉट से भारम देव मंदिर जा रहे थे इंदनों जोती वॉर्या काफी चर्चाओं में है उन पर स्टीम बनने के बाद पती को छोड़ने का रूप लगा है कुछ ऐसा ही मामला कहना के नगरी मतुरा में भी देखने को मिला जहां पर एक प्राइवेट टीचर ने अपनी पर सरकारी नौकरी लगने के बाद उसे छोड़ देने का रूप लगा है मामला मतुरा ब्लॉक के गाउन नगला धनिया का है जहां 69,000 सिक्षक भरती में गीता का नंबर आया और नियुक्ती बतौर सिक्षिका हो गई सरकारी नौकरी लगने के बाद गीता अपनी दोनों ब पत्नी गीता सागर से सवाल किया गया तो उन्होंने दहेज और मार पीट के आरोप लगा लेकिन गाउवासियू ने श्राइलेन के आरोपों को सही बताया कि सर्मेरा पत्नी साथ ऐसा को बवाद नहीं है मेरी साधी 8 शम दुए 16 को उसके बाद मेरी पत्री में साथ खोग कुश्ती बढ़िया लगे ते हम पिर मैं मैंने वो बी एर थी तो पढ़ी लिकी मैंने एक जुन उन्हें तो पढ़ी लिकी मेरी ज़िए मेरी डिबान थी मो मैं में खुब बीटे हूँ तो मैंने उसको मैत कराया है मैं पढ़े तू जादा जोब लग जाए तो अच्छा राएगा तो सर जब उसको टेड़ वेड़ सब के लिए करवाया हूँ करते हैं इनके पास नहीं आती है क्या कहते हैं तो आप पंचात में भी रहे थे क्या पर वहां पर भी मने कर दिया मुझे नहीं जाना है नहीं जाना है खबर राएपुर से है जो हां समविदा कर्मियों की अपनी नियमती करण की एक सूतरी मांग को लेकर हरताल अब तक जारी है इस अरताल ने अब आमरान अंशन का रुक कर लिया है और इस आमरान अंशन में बैठे करमचारियों के स्वास्त में भी गिरावट आने लगी है प्रदेश के समवदा करमचारियों के वेतन में 27 प्रतिशत की व्रद्धी की गई है रिपकी वास्तम में 48 प्रतिशत होना था करमचारियों का कहना है कि सरकार हमसे बात नहीं करना चाहती सरकार ने अब तक हमारी मांगों को सुना ही नहीं इसलिए उन्हें ये पता नहीं है कि हमारी मांग आखिर है क्या पंचायद भवन में रिपेर के नाम पर लाखों रुपए के घोटाले का मामला सामने आया प्रधान और पंचायद सच्छिव ने मिलकर घोटाला किया है मामला हर गाओं ब्लॉक की ग्राम पंचायद निगोहा का है जहां मिट्टी पटाई मरमत क के नाम पर सरकारी धन को बंदर मांग किया गया आंगनवारी केंद्र में बने भवन में टाइल्स लगाने की नाम पर लाखों रुपए का घोटाला भी हुआ उननाओ में दो गुटों के बीच जमकर लाठी डंडे चले जिसका वीडियो जमकर वाइरल हो रहा है वहीं ट्वीट करके पुलस ने मामने की जानकारी दी पुलस ने वाइरल वीडियो को संग्यान में लेते हुए मारपीट करने वाले दोनों पक्षों पर मुकदमा दर्स किया वाइरल वीडियो हसन गंज कोतवाली अंतरगत मतरिया ग्राम पंचायत के मजरा लीला खेडा का बता है जा रहा है वहीं युवक ने पुलस से नयाय की गुहार लगाते हुए कहा कि उसकी पत्नी का किसी और से सम्मन था और मना करने पर पत्नी ने उसे धम किया दी अलाकि पुलस ने केस दर्स कर लिया है और मामले की कारवाई शुरू कर दी है खबर दुर्ग से है जहां गुंडा बदमाशों के साथ अब स्लम बस्तियों में संधिक्द लोगों पर कारवाई की जा रही है इसके तहत आज दुर्ग पुलस द्वारा 2000 से जादा आवासों पर ट्रकिंग की गए जिसमें आदा दर्दन से जादा संधिक्द लोगों को गरफतार किया गया और उनके पास से चोरी की मोटर साइकल और काई अपत्ति जनक के सामान बरामद हुए फिलाल कसे भी अपरादिक अत्वधी के जानकारी मिलने पर तुरंत पुलिस को सूषना देने के निर्देश दिये गए हैं इसके लावा अंजान व्यक्टियों को इस छेत्र में नजर आने पर भी पुलिस को सूचित करने के निर्देश दिये हैं कि दूर्पुलिस के दौरा जो बेसिक प्लिसिंग को लेकर अभियान चला जाता है उसी तार्टम में आज हमारे मोहनगर ठाने से प्रिके मांबे आवास आवासी परिशर में हमारे दर सर्प्राइस चेकिंग की गई है यहां पर अठारा सो से दो हजार के संख्या में मकान है नगर निगम और सरकार के दर बहुती सस्ते दरों पर मकान यहां पर उपलब दोने कारण अवे लोगों के दोरा भी कभ्या करके या फिर पूसे किराया लेकर धरों का इस्तिमाल क्राइम क्रूप में करने की सुच्छा पत्र हमारे दर दर द अभी इस कारवाई में असा पतेबुर में व्यक्षारोपन कारिक्रम के तहत अमौली विकास खंड में पौधारोपन कायो जुन किया गया ब्लॉक प्रमुक सुशीला सिंग और खंड विकास अधिकारी ने कैंपस में पौधारोपन कर स्वच्छ परयावर वरानी का संदेश दिया वहीं कारिक्रम में विकास खन के सभी गाउंव में प्रधानों और जंता को दस हजार पौदे लगाने का लक्ष दिया गया साथी कारिक्रम में जल बचाव पर भी चरचा हुई हमारा मॉलिक जल बच्व दिशक दिख दार्चा लगाने के लिए भी लोगों ने जियो हमारी दिल प्रष देख कर दारा रहा है इसका प्रदान का प्रदान करा है कि आज भी सब जगा हरिच प्रांती और विच्छा रोपर के रूपने लाए जाएगा मौलिfar जोन में आया हुआ है पहले भी ठांप पूरा प्रयास किया रहाँ हमारे ते बहुत सारी प्रदा करता है जिसे गाओं कबर बेमतरा से है रहा कुछ लोगों ने शीतला माता मंदिर सिंगहौरी में भक्त माता कर्मा की मूर्थी को खंड़त कर दिया कलेक्टिर के साथ साहू समाज ने बैठा की जिसमें फॉरंसिक जांट के बाद दोश्रों के खिलाफ कारवाई करने की बात कही गए वह माता के खंड़त प्रतिमा को लेकर राजनीती गर्माई हुई है आज कलेक्टिर सबागार में साहू समाज के साथ नगरपाली का परिसद बेमतरा के आला अधिकारियों सहित समाज के जलाध्यक्ष और सर्व दलिय समाज के योगेश्ट तिवारी कसान नेता ने ग्यापन स शापकर करकड़ी कारवाई करने की मागी है करता दर्मा चाल वह दूम्हाज की जो मूति बनाया है वह लिए और मुटि इस तर दर का मूर्थी बना हुआ है यह आपके पता चले रहा है प्रत्ति दुर्ग से- पर तरह कि लागत से भक्त कर्मामाता की जो सिंगोरी चोक में जो प्रतिमा का लोकारपन किया गया है वहां इस्थापना किया गया है पहुत जल्द एक हपता पहले गृमंत्री जी ने उनका लोकारपन किया है और बताईए उस्थिग्रस्थ हो गया सब का स्था जुड़ा सब्सक्राइब करना है तो पत्थर का और असे असे मिटल का प्रतीमा लगा जाना जी ताकि शतीक रस्त नहीं जुलवत्त पर प्रस्तिमा स्वाजन उसके लिए त्म मानी कलेक्टर के द्वारा जित्ति मेनिया के जाएगी और रहे बाद जुलवत्त युद्त हप्ट जुलवत्त युद्त हब कि मुर्ती विगत साल भार्षे वहां अख़्िए अनावरान उसका भी हुआ है और उक्ति सं खबर बेमतारा से हैं जहां संचनाले रोजगार और परस्विक्षण नवा रायपुर चात्रावास अधिक्षक और चात्रावास अधिक्षका पद के लिए बढ़ती परिक्षक आयुजर्ट तेईस जुलाई को किया गया था परिक्षा की जमिलाई चात्यसगर वेवसाइ और अधिक्षक और प्रतिबंद लगाया था है को अधिक्षक और लेकिन उपस्तिक 116 है और उपस्तिक 234 है क्या लगता है घाम कितने शांदिटी लगाएगे वह से प्रेश्मत के बहुत से करें नहीं था गॉर्मल इंचान्ट भी बिना पढ़े भी कुछ और आज का पेपर देखते हैं कि उनका एक्जाम बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि पेपर बहुत उजी आया था गौनडा में यतायात सुरक्ष्टा पकवाणा के तहत चेकिंग अभियान चलाएगया बतादे गौनडा पुलिस और संभागे परिवहन विभाग की टीमों गुरु नारक चोराहे पर जाग रूपता के यह चेकिंग अभियान चलाया च्रेकिंग के दौरान जातर लोग यता सब्सक्राइब करने वालों और वहां चलाते से में मोबाइल पोन का यूज़ करने वाले दुखों को ऐसा ना करने की सरादिती है उन्हें निर्देश किया गया है कि जब भी वह तो पहिया वहां चलाएं तो हेल्मेट का जरूर क्यों करें लोग तमाम प्रयासों के बावदूद ये समझने को चाहत्रों के भवविष से खिलवार करने का मामला सामने आए पूरा मामला हमीरपुल के गेरी गाओं का है जहाँ प्रात्मिक विध्याले में बच्चों के हाथों में किताबों की जगाए अध्यापकुले Corner न जहाओ वह स्कूली बच्चों को जाड़ो लगाने का ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है। अरोपी उसे लिफ्ट देने के बाहने खेत में ले गए वहां उसके साथ बारी बारी से दुश्कर्म किया। तीसरे आरोपी ने नविवायता के साथ रेप किया तथा शौथे आरोपी ने निगरानी की थी। परियादी है जिसने बताया कि मैं बिजरोनी वाली रास्ते से अशोक नगर जा रहे थी। तो मेरे को दो लड़के मिले जिन्होंने मेरे को बाइक पी बिठा की लेके गए फिर उन्होंने गलत काम किया। और भी दो और लड़कों को उन्होंने बुलाया। फिर उन्होंने भी गलत काम किया। इस परकार से चार लोगों ने उसके साथ गैंगरेट किया है। पूरा मामला हर्दोई के लाखम पुर गाउं का है जहां जमीनी विवाद में दबंग अव्याद असलह लहराई कर लिया जो सोशल मेरिया पर वाइरल हो रहा है इसके बाद पुलिस ने वाइरल वीडियो को संग्यान में लेते हुए पीड़ित पक्ष की तहरीर पर दबंगों के खिलाफ मुखदमा दर्स किया और दबंगों की तलाश में जुटी है यह फाना पाली में ग्राम लगमा पूर है वहाँ दो पच्चों में एद पच्च करोडेज का और दूसरा संतोस कुमार का पच्च है जिसमें जमीनी विवाद को लेके जगड़ा हुआ था और उसमें संतोस पच्च द्वारा तमंचा लाराय गया है द्वारा इसमें तहरीज दी गई है अभी योग पंजीट किया गया है तमंचा लाराने वालों गिरफ़तार करके और तमंचा बरामत किया जाएगा हर्दौई में एक सिपाही के दोरा सरयाम यूवख को जूतों से पीटने का वीडियो सामने आया यूवख को 48 मिनट में 48 जूते वारे वीडियो वारा होने के बाद पुल्लिस ने सिपाही के विरुद कारिवाही की बात कही ये घटना बेज़ा चोराहे की बताई जा रही है ये सिपाई शहाबाद कोतवाली में यूपी 112 में तैनात है आपको बता दें कि कल हर दोई आए एडीजी पीउ शुमाडिया ने पुलिस लाइन में समीक्षा वैठक के दौरान सभी अधिकारियों को निर्देशित दिये थे कि जनता के प्रती पुलिस अपना विवाद ठीक और शारीन रखे अब ये वीडियो सामने आने के बाद जांच की बात कही गई है सोशल मीडिया पर एक वीडियो बाइरल हो रहा है जिसमें एक वेक्ट की दूसरे वेक्ट की पिटाई कर रहा है बताया जा रहा है ये वीडियो सहाबाद का है जिसमें प्यारवी में नियुक एक कॉंस्टेबल दिनेश जो साधे बस्तरों में है उसका वो किसी दूसरे विक्त की पिटाई कर रहा है इसके संबंद में सियो सहाबाद को जांच दी गई है जांच में जो भी चीज़े साहारनपूर बहट में पुरानी रंजिश के चलते दो पक्षों में लाथी तंडियो तेज़दार हतियार चले मामला थाने फटेपूर छेत्व के ग्राम बुड़्डा खेड़ा पुंडीर का है जहां कासुनी खूनी संगर्ष में बदल गे इसमें तीन महिलाओं सहित साथ लोग गंभीर रूप से घायल हुए कटा के सुष्णा बलते ही फते पुर्थाना अद्यक्ष प्रमेद कुमार फोर्स के मौके पर पहुंचे और सभी गायलों के उप्चार के लिए समुदायक स्वास्त केंद में भर्ती करा है जहां प्राप्ने के उप्चार के बाद हालत गंभीर देखते हुए हायर सेंटर किया गया साथी गाहों में शांत्य ववस्ता बनाए रखने को भारी पुलिस बलते नाथ किया गया है फिलाल मोटर साइकल के खंबे से टकराने की सही वज़ा सामने नहीं आई लेकिन मौकी पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्तमात्रम के लिए भेज़ दिया और आगे की जाच में जुट गए मतुरा में बीते दिन राजुपाल ने संस्कतिक विश्विध्याले कैंपस में 932 आगनबाडी संसोधन किटो के वित्रण कारिकर में प्रतिभाग किया साथ ही राजुपाल ने जुलादिकारी को प्रसश्टी पत्र दे कर समानित भी किया कारिकर्म का शुबारम करते हुए जुलादिकारी पुलकित खरे ने कहा कि जुनपत के लिए एक एतिहासिक दिन है उन्होंने कहा आज मतुरा के सभी आगनबाडी केंद आगनबाडी संधादन किटों से सुससजित किये गए है कबर महासुमंद से है जहां ग्राम मोरधा के ग्रामीडों ने कलेक्टर को ग्यापन सौप कर सरपंच मोरधा पर आरोप लगा कि ग्रामीडों के बिना सलाह मश्वरे के महासुमंद निवासी मुस्ताक हुशायन को खस्रा नमबर 605 एवम 607 की जमीन पर पॉल्च्री फॉर्म खोलने की अनुमती दी है ग्रामीडों ने विरोध करते हुए जुला मुक्याले पहुचकर महासुमंद कलेक्टर को ग्यापन सौपा और गाउ में खुलने वाले पॉल्च्री फॉर्म को बंद करने और एनुसी को ततकाल नरस्त करने की मांगी कबर MCB से है जहां स्कूल में दो सिक्षकों की पदस्थापना तो हुई मगर सिक्षक आज तक स्कूल नहीं आए अगर बात की जाए इस स्कूल की तो यहां स्कूल यहां पर कारणरत चपरासी की देखरेक में सिर्फ खोला और बंद किये जाता है बात की जाए यहां पर सिक्षक रहर करने के नाम पर आने वाले बच्चों की तो वो बच्चे सिर्फ मध्यान भोजन करने के लिए स्कूल आते हैं और चले जाते हैं नवीन जिले में लगातार ग्रामीर छेत्रों में सिक्ष्रा के अस्थर लगातार गिरता जा रहा है वहीं चात्रों के दौरा बताया गया कि हमारे सर नहीं आते हैं और हम लोग ऐसे ही पढ़ाई करते हैं कि स्कूल में टीचर को बारे में क्या बता रहेते हैं मैं यहां जब से साला उस्तम अपना गया है मेडिल इस्पूल वाले जब साइज तक इस्पूल नहीं है बीचव राश्टी के माध्यम से अपना चल रहा है। हॉस्टल के विशाम होस्टल में भी कोई पुछ नहीं ना भी छका पता ना बच्चों का पता तुछ परकाशना है। आज मार्मुचाला बरगामपला में एक भी टीचर नहीं है, जब से साला उत्सा हुआ है, जब से आल तक मैं ही आए, उनको कारवाहि किया जाए। यह बात भी समाचा के मात्यम से मुझे प्राप्त हुआ है, और इसकी विधिवत जाँच के लिए मैं वहाँ के अधिकारियों को निर्देशित किया हूँ, और आइटिंग में मैं जाँच प्रतिवेदन का इंतजार करता हूँ, वो प्रतिवेदन भी मुझे सो मुझे दिन भी किये जाएं, खबर ताला से है, जहां गाउ में बन रही, स्तीसी रोड निर्माड कार पर कार एजनसी और ठेके द्वार द्वारा निर्माड में लगाए गए, मटेरियल में लापरवाही बरतने पर ग्रामिलों ने सरपंच सच्छिप को बुला कर काम बंद करवान तो बेमतारा के CEO को दी गई जहां निर्माड कारे की स्तिति को अफगत कराया गया इसके संब्द में मेरे पास ऐसी कोई लिखी तिया मौफिक शिकायत नहीं आई है आपके मात्रम से मज़े जानकारी प्राप्त हो रहा है तो सभी जो कार एजनसी है उनको यह निर्डेसित किया जाता है कि जो गाइड लाइन है उसका पालन करें प्रॉपर तरीके से बोर्ड बनाएं गुमवत्ता का ध्यान रखें अगर नहीं किया जा रहा है तो मैं जब्द सीयों को बोल के चैट करवाती हूं जितने भी जिर्मान कारी होते हैं उसमें सुचना बोर्ड लगाया जाना अनिवार है समय समय पर हमारे द्वारा इसकी समिक्षा बैठक में रेडियू भी किया जाता है अगर इस टाइप से कहीं नहीं लगा है यह आपकी जानकारी में है तो आउगत कराइए तदकाल संबंदित को निढ़ने सिक्क्राइए कि शुचना बोड़ नहीं लगा है वह य्ट कंट्र के दवार्ण उनको पता नहीं है कि उसका माबदन में बनावा थे ला है अब सची सर्वन बनावाद का उगी मला जांबु भी वनसी आने ता वह लोग के सकागी से अब बेशे गिट्टी निया सची की कि थे वह तो बीज बोरी सिमेंट डाला थे बनावाद है अब वह बन जारी के वह दागते अला ता अभी दिखा था वह तो गिट्री और एक वह लाल दिखा थे अब सीमेंट अब दिखात नहीं है अगर सिकायत कर रहे लों सची ने बोले नहीं मेरा रहे सची खूद ता इस दीजिए इदादत नमस्कार